ओम नमः शिवाय। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर KM SINHA और मैं अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। WHO ने आज ये बताया है कि डेली तीन लाख से अधिक लोगों की मौत होने शुरू हो जाएगी और ये मौत कोरोना वायरस के बाद जो महामारी आ रही है, भुखमरी के कारण ये प्रॉब्लम होगा। तो मैं आपको ये बता दूं कि WHO ने तो पहले इस महामारी से इतना अलर्ट नहीं दिया और अब ये ऐसा अलर्ट दे रहे हैं कि डरा डरा कर आदमी को मार दे, ऐसी खबरें ये चला दे रहे हैं कि पूरी विश्व में तीन लाख से ज़्यादा लोग भूख से मर जाएंगे। तो यहाँ पर मेरा क्या ज्योतिषीय विश्लेषण कहता है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आपको वैसे भी बता चुका हूँ कि सूर्य का राशि परिवर्तन चौदह अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है और बहुत देशों में रिकवरी फास्ट हुई है। इवन इंडिया में भी चौदह अप्रैल के बाद रिकवरी फास्ट हुई है। जब रिकवरी फास्ट होगा तभी इससे हमें मुक्ति मिल सकती है और रिकवरी के केस ज़्यादा हो और इन्फेक्टेड लोग कम हो और ये प्रपोर्शन धीरे धीरे बढ़ता जाए तो उस कंडीशन में एक ऐसा टाइम होगा कि रिकवर हंड्रेड परसेंट लोग हो सकते हैं और उसके बाद ही ये बीमारी से मुक्ति मिलेगा। बहुत सिंपल सा मैं लॉजिकली बात यहाँ पर कर रहा हूँ। तो इसके सही होने के बाद भुखमरी से तीन लाख लोग मरेंगे। तो मैं पहले ये बता दूं WHO को, ये मेरी भविष्यवाणी है और आप नोट कर लेना और WHO तक इस बात को भी पहुंचा देना कि ये महामारी जो आई है, ये महामारी अभी सूर्य उच्च राशि में है, डेटा कम हुआ है और इसके बाद पंद्रह मई और सात मई को शनि और बृहस्पति वक्री चलने लगेंगे और जब ये दोनों प्लेनेट वक्री चलेंगे वो एक ऐसा टाइम होगा जहां पर मंगल से शनि की डिस्टेंस बढ़ती जाएगी। ये मंगल है, ये शनि है और ये पीछे की ओर जा रहे हैं तो धीरे धीरे, और ये आगे की ओर जा रहे हैं तो इनके बीच का जो डिस्टेंस होगा संकेत है, ये आप नोट कर लीजिए। जहां तक भारतीय अर्थव्यवस्था की बात किया जाए तो गुरु का राशि परिवर्तन भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए बहुत अच्छा नहीं है। जब तक ये मकर में है और ये वापस जैसे ही धनु में जाएंगे तो भारतीय अर्थव्यवस्था और विश्व की अर्थव्यवस्था के लिए एक जोरदार झटका तो पड़ चुका है, ये आगे बढ़ेगा, लेकिन कब तक होगा ये सितंबर तक का ऑलरेडी मैं टाइम दे चुका हूँ। जब तक राहु केतु का राशि परिवर्तन नहीं हो जाता है, तब तक इससे पूर्ण मुक्ति नहीं होगी। मेरी बात को फिर से नोट कीजिएगा, नहीं तो आप बार-बार कमेंट बॉक्स में उल्टा समझकर उल्टा प्रतिक्रिया देने लगते हैं। मेरा बार-बार ये कहना है कि तीन मई तक का मैंने डिसाइड भी किया, बताया भी था कि चार मई तक लॉकडाउन वन चलता रहेगा और लॉकडाउन टू जो स्टार्ट हुआ है ये चार मई तक चलेगा। लॉकडाउन वन का ऑलरेडी जो कैलकुलेशन किया गया था उसके आधार पर लॉकडाउन टू चार मई तक चलेगा और तीन मई तक इसकी घोषणा भी हुई है। और लॉकडाउन थ्री जो होगा वो इस बार सत्रह दिनों के लिए होगा। इस बार लॉकडाउन सत्रह दिनों के लिए होगा और 21 मई तक, 21 मई तक ये लॉकडाउन चलेगा। और इस लॉकडाउन में पश्चिम और दक्षिण के जो राज्य हैं वो सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे। पश्चिम में गुजरात और दक्षिण में महाराष्ट्र, ये तमिलनाडु, ये ऐसे राज्य हैं जहां पर मैं बार-बार अपने वीडियो में बता रहा हूं जहां पे लॉकडाउन ज़्यादा रहेगा और ये लॉकडाउन धीरे-धीरे इसका, इस लॉकडाउन में कमी आएगी। और इस, इस श्रेणी में मैंने दिल्ली को भी रखा हुआ है। दिल्ली में भी लॉकडाउन ट्वेंटी फर्स्ट मई, मैंने वैसे भी तीस जून तक का, तीस मई तक का टाइम दे रखा था, लेकिन इक्कीस मई तक का जो होगा वो ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट में रहेगा। और बहुत सारे स्टेट ऐसे होंगे जहाँ पर लिमिटेड इसका रहेगा, लिमिटेशन रहेगा। जैसे बीस अप्रैल के बाद लॉकडाउन को ख़त्म किया गया कुछ जगह, और जोन्स के हिसाब से जो इसको विभाजित किया गया उसके अकॉर्डिंग धीरे-धीरे इसको कुछ राज्यों में और अप्लाई कर दिया जाएगा। और उत्तर में देखा जाए तो पंजाब और दिल्ली, ये दो राज्यों में अभी भी लॉकडाउन 21 मई तक जारी रहेगा। और दक्षिण में देखा जाए, पश्चिम में देखा जाए तो गुजरात, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, केरला, ये ऐसे राज्य होंगे जो इसमें सबसे ज़्यादा प्रभावित रहेंगे। इसके अलावा आंध्र प्रदेश भी ऐसे राज्य हो सकते हैं जहां पर इसका प्रभाव रहेगा। लेकिन अब कुछ ऐसे राज्य होंगे जैसे उड़ीसा हो गया, उत्तर प्रदेश के कुछ ज़िले हो गए, बिहार के कुछ ज़िले हो गए, पश्चिम बंगाल के कुछ ज़िले हो गए, जहां पर इसको थोड़ा सा रिलैक्सेशन मिलेगा। और पूरा तो नहीं मैं कहूँगा, लेकिन कुछ राज्यों में इसमें रिलैक्सेशन मिल जाएगा और लोग वहाँ पर पूरे पहले के तरीके से काम करने के लिए चलेंगे। और कुछ जो इमरजेंसी वाली चीज़ें हैं वहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगी, जैसे कि 20 अप्रैल से कुछ राज्यों में स्टार्ट हुआ, तो इसी को हर राज्यों में धीरे-धीरे और तेज़ी से बढ़ाया जाएगा। और वक्री शनि, इस बार जो वक्री शनि है ये भारत के लिए, विश्व के लिए, हालांकि देखिए शनि की वक्र दृष्टि सबसे खतरनाक होती है, शनि की जो तीसरी दृष्टि होती है वो खतरनाक होती है, लेकिन इस बार ये तीसरी दृष्टि वरदान साबित होने वाली है। इसको आप नोट कर लीजिएगा। और निश्चित रूप से मैं आपको ये कॉन्फिडेंटली यकीन दिलाता हूँ, 21 मई तक लॉकडाउन थ्री चलेगा और उसके बाद ये मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि जब तक कोरोना वायरस पूरे तरीके से सही संक्रमित लोगों की संख्या जब तक ये ख़त्म नहीं हो जाती है तब तक एक के बाद एक लॉकडाउन होगा। लेकिन ये लॉकडाउन जो होगा धीरे-धीरे राज्यों में कम होता जाएगा। और मैं आपको पहले वीडियो में भी बताया था कि ये एकदम से लॉकडाउन ख़त्म नहीं होगा, ये पहले प्रदेश स्तर पे, जिला स्तर पे ख़त्म होगा, फिर राज्य स्तर पे ख़त्म होगा, फिर जाकर ये देश में पूरा जाकर ख़त्म होगा। तो धीरे-धीरे इसकी शुरुआत आपको देखने को तीन मई के अनाउंसमेंट में जो मोदी जी बोलेंगे, माननीय प्रधानमंत्री जी वो बोलेंगे, उसको आप नोट कर लीजिएगा। और 21 मई का मैं टाइम दे रहा हूँ, इसमें ऐसा होगा। और रही बात है भुखमरी की, तो ऐसी कोई भी चीज़ इतने एक्सटेंट तक नहीं जाएंगी। ये तीन लाख का जो आंकड़ा दिया गया है, ये तीन लाख के आंकड़ा, ये इस आंकड़े से मैं सं, ये मैं डिसएग्री कर रहा हूँ टोटल। और मेरा पूरा विश्वास है कि भुखमरी से ऐसा नहीं होगा। कम से कम हम अपने देश की बात किया जाए, भारत में बात किया जाए, तो आ, मेरा भी यही प्रयास होगा कि अगर कोई गरीब मिलता है तो मैं उसको ज़रूर खाना खिलाऊंगा। और आप सभी का भी ये प्रयास होना चाहिए कि अगर कोई गरीब मिले तो उसको आप खाना दीजिए। लेकिन आजकल प्रॉब्लम क्या है, विश्वास करना भी बड़ी मुश्किल हो जाता है कुछ लोगों के दुर्व्यवहार के कारण। वो खुद स्टॉक करने में लगे हुए हैं, उनको खाना तो दिया जाता है, पता चलता है उनके घर में भी बहुत सारे स्टोर किए हुए फूड हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, हमें अपना फ़र्ज निभाना चाहिए। और कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप लिखिए कि हमारा देश तीन लाख लोग जो कहा जा रहा है विश्व में मरेंगे, ये ऐसी प्रतिक्रिया आपको यूनाइटेड नेशंस में भी देनी चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है, इतनी ज़्यादा लोगों की भुखमरी से मौत नहीं होगी। और यूनाइटेड नेशन पहले जिस समय इतना ज़्यादा समझाना था उस समय तो इसने समझाया नहीं, और जब ये रिकवरी स्टार्ट हुई है, अभी रिकवरी स्टार्ट होना शुरू हुई है, ग्रहों की दशा ठीक शुरू हुई है, उसके बाद अब नए टॉपिक को लेकर लोगों को परेशान करने पर ये तुल गए हैं कि तीन लाख लोग मरेंगे। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा और ये मैं इसका परिणाम ज़रूर देखना चाहता हूँ। और लास्ट में अपने एस्ट्रोलॉजिकल प्रोडक्शन के अकॉर्डिंग कि ऐसा नहीं होने वाला है और ऐसा नहीं होगा किसी भी कंडीशन में। और हमारा देश भारत जो कि ज्ञानियों का देश कहलाता है, जो कि धर्म गुरुओं का देश कहलाता है, और यहाँ पे हम धार्मिक काम भले ही अभी मंदिर में जाकर नहीं कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे देशभक्त और राष्ट्रभक्त इस समय घर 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 और गली गली में जाकर जनता की सेवा कर रहे हैं। और ऐसा ही प्रयत्न प्रयास आप सभी लोगों को भी करना चाहिए। एक भी इंसान भूख से नहीं मरना चाहिए। और इसके लिए जिस प्रदेश में मैं रहता हूँ वहाँ के माननीय मुख्यमंत्री योगी जी तो लगे हुए हैं। आपने देखा इनके पिताजी का निधन हुआ, उसके बाद भी ये किस कर्तव्य निष्ठा के साथ लोगों की सहायता करने के लिए दिन रात दिन रात लगे हुए हैं। और ऐसे ही अगर हर राज्य के सीएम पूरे निष्ठा के साथ लग जाएं, विशेष रूप से मुंबई में जैसा ये हॉट स्पॉट बढ़ता जा रहा है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर को भी मैं कहना चाहूँगा कि इस समय राजनीति छोड़ दीजिए, आपके तीन दलों का जो युति बना हुआ है उसको छोड़कर आपको पूर्ण निष्ठा के साथ यहाँ पर काम करना चाहिए और पूरे देश का हित होना चाहिए। तो जाते जाते आप सभी लोग अपनी अपनी प्रतिक्रिया यहाँ पर दीजिए कि WHO की बात से आप कितने सहमत हैं। आपको क्या लगता है कि WHO ने बोला है तीन लाख लोग डेली मरेंगे, अगर ऐसा हो गया तो आप समझ लीजिए कि एक करोड़ की संख्या जो होगी वो लगभग एक महीने में लोग मरेंगे, जो कि बहुत महाप्रलय के नाम से इसको जाना जाएगा। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है और मैं पूरा कॉन्फिडेंट हूँ ऐसा नहीं होगा। तो अभी के लिए इतना ही। और जाते जाते मैं बार बार बताता हूँ, भगवान विष्णु ही इसको बचाएंगे। इस समय राहु और भगवान विष्णु के युद्ध चल रहे हैं और इसमें गुरु की पूजा अगर हम देशवासी करते हैं, भगवान विष्णु की आराधना करते हैं और मांसाहार का त्याग कर दीजिए, मांस का जो आहार है इसका त्याग कीजिए, उसके बाद ही ये बीमारी धीरे धीरे ख़त्म होगी। एक छोटा सा मेरा निवेदन है और इसको हर लोगों को फॉलो करना होगा, तभी ये महामारी ख़त्म होगी। और फिर जाते जाते बता दूं, डेट में किसी प्रकार का कोई चेंजिंग नहीं है। ओम नमः शिवाय।